इस मॉड्यूल में हम Systematic Literature Review की बात करेंगे। Literature Review को करने की डिफरेंट अप्रोचेस का जिक्र हम पहले मॉड्यूल्स में कर चुके हैं। इनमें से एक कॉमनली यूज्ड होने वाली अप्रोच Systematic Literature Review है। इसमें बाकी तमाम स्टेप उसी तरह से लिखे हुए हैं जिस तरह से किसी भी Literature Review में होते हैं। मसलन देखिए, रिसर्च क्वेश्चंस को क्लियरली डिफ़ाइन करना लाजमी बात है, उसके बगैर तो कोई भी Literature Review नहीं होता। सो आपने Literature Review के क्वेश्चन स्पेसिफिकली डिफ़ाइन कर रखे होंगे तो ही आप उससे रिलेटेड लिटरेचर इकट्ठा कर सकेंगे और फिर उसको सिंथेसाइज कर सकेंगे या एनालाइज कर सकेंगे। सो, आप क्योंकि इसमें ये पॉइंट पहले लिखना इसलिए ज़रूरी है कि Systematic Literature Review का स्टार्टिंग पॉइंट जो है वो स्पेसिफिकली डिफाइंड क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि मैंने अब क्रोनोलॉजिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ इंफॉर्मेशन या फाइंडिंग्स नहीं देनी प्रीवियस रिसर्च की, मैंने अपने रिसर्च क्वेश्चंस के अराउंड लिटरेचर को सिंथेसाइज करना है, इकट्ठा करना है, उसका कंक्लूजन ड्रॉ करना है। सो, पहली बात कि बाकी तमाम रिसर्च रिसर्च में इसकी अहमियत से कतन इनकार नहीं कि रिसर्च क्वेश्चन वेल डिफाइंड होने चाहिए, लेकिन इस पर्टिकुलर केस में अगर आपके रिसर्च क्वेश्चंस डिफाइंड नहीं है पर तो इसका मतलब है उनके अराउंड फिर लिटरेचर बिल्ड करना भी आपको मिसलीडिंग हो सकता है अगर क्वेश्चन दुरुस्त नहीं होगा या डिफाइंड नहीं होगा क्लियरली। तो आप अपने क्वेश्चंस को स्पेसिफिक बनाइए, प्रिसाइज करिए और फिर ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट होगा Literature Review के लिए। उन में से हर क्वेश्चन में दिए गए वेरिएबल, सब्जेक्ट्स, कॉन्टेक्स्ट, फिनोमेना सामने रखते हुए अब आप लिटरेचर एक्यूमुलेट करेंगे, लिटरेचर इकट्ठा करेंगे डेटाबेसेस से सर्च करके, और डेटाबेस से सर्च करते वक्त उस सोर्स की क्रेडिबिलिटी को जज करने के वही तरीके हैं जो किसी भी और Literature Review में, और हम इससे पहले आपको प्रीवियस मॉड्यूल्स में उसका तरीक़ाकार समझा चुके हैं। उसके बाद आप स्टडीज़ को सिलेक्ट कर लें उस क्राइटेरिया पे बेस करते हुए कि जिन स्टडीज़ को मसलन आपके फ़र्ज़ कर लें चार रिसर्च क्वेश्चंस थे या चार हाइपोथेसिस कह लीजिए, तो आपने, या ऑब्जेक्टिव्स भी कह लीजिए, आपने हर एक के गिर्द मटेरियल इकट्ठा करना है। तो अगर मेरे तीन रिसर्च ऑब्जेक्टिव हैं तो सिस्टमेटिक रिव्यू के लिए मेरे पास तीन जगहों पे स्टडीज़ एक्यूमुलेट हो जाएंगी, और ऐसा भी मुमकिन है कि एक स्टडी क्वेश्चन वन में भी एप्लीकेबल हो और टू से भी रेलेवेंट हो। तो मैं इस तरीके से समझ लें, अगर मेरी रिसर्च के तीन ऑब्जेक्टिव हैं तो मैंने तीन बास्केट्स बना ली, तीन रिसर्च क्वेश्चन है तो तीन बास्केट्स बना ली, और उनमें उनसे मुतल्लिक जो लिटरेचर मिलता जा रहा है वो उन बास्केट्स में डालता हूँ। और ये मटेरियल ओवरलैप भी कर सकता है, ऐसा मटेरियल जो क्वेश्चन वन के बास्केट में होगा वो टू वाली में भी हो सकता है। तो इस तरीके से मैंने अपने क्वेश्चंस के अराउंड लिटरेचर इकट्ठा कर लिया। उस लिटरेचर की क्रेडिबिलिटी को जज करने का वही क्राइटेरियन जो इससे पहले हम पढ़ चुके हैं वो इस्तेमाल करके उनमें से जो क्रेडिबल नहीं होंगे उनको निकाल के साइड पे कर दिया। अब आपके पास एक सेट ऑफ पेपर्स हैं या सेट ऑफ पब्लिश्ड मटेरियल होगा जो तमाम क्वेश्चंस को एड्रेस करने के लिए आपके पास अलहदा अलहदा पड़ा होगा। उसमें से आप फिर उनमें से हर पेपर में से आप डाटा एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। वो जो Literature Matrix मैंने आपके सामने जिक्र किया था एक प्रीवियस मॉड्यूल में, तो उसके मुताबिक आप हर एक के लिए फेच करेंगे पेपर्स में से इंफॉर्मेशन जो उस रिसर्च क्वेश्चंस को एड्रेस करती होगी। ये डाटा एक्सट्रैक्शन का स्टेप कहलाएगा और फिर उसको हम ऑर्गेनाइज करेंगे स्टैंडर्डाइज फॉर्म में, जैसे हमने Literature Matrix में उसको समझा था। इसके बाद आप उस मटेरियल की रेलेवेंस आप कह लीजिए कि अपने क्वेश्चन के साथ, जब मैंने पहली नज़र में मटेरियल सेलेक्ट किया था तो मुमकिन है कि जब मैं उसको तफसील से पढ़ूँ तो मुझे उसकी रेलेवेंस जो है वो या उसके अपने अंदर मौजूद जो कंसिस्टेंसी है डिफरेंट पार्ट्स में, उसकी बुनियाद पे ये फ़ैसला करना पड़े कि ये क्वालिटी वाइज उन चीज़ों को असेस ठीक तरीके से कर रहा है उन वेरिएबल्स को जिसको मैं पढ़ना चाह रहा हूँ। जब आप उनको ये लिंक कर पाएँ, आप अपने प्री डिफाइंड सेट पे, सेट ऑफ इंफॉर्मेशन पे कि आपको असल में किस चीज़ पे मटेरियल दरकार था, अगर आप वो उस क्राइटेरिया पे मटेरियल पूरा उतरे तो आप उसको फिर ऑर्गेनाइज़ करना शुरू करिए, सिंथेसाइज करना शुरू करिए और सिंथेसाइज्ड इंफॉर्मेशन आपके पास क्वेश्चन वन, टू, थ्री सबके लिए अलहदा अलहदा आ जाएगी, रिसर्च क्वेश्चंस के हिसाब से आ जाएगी। और फिर मैं इसको रिपोर्ट करता हूँ उसी तरह हेडिंग सब हेडिंग बना के जो रिसर्च क्वेश्चंस हैं मेरे या जो ऑब्जेक्टिव्स हाइपोथेसिस के साथ एक अलाइनमेंट थी ना, उसी तरतीब के साथ मैं इसको अपने Literature Review के चैप्टर में फिर प्रेजेंट करना शुरू करता हूँ।
Literature Review के चैप्टर में जहां आपने synthesis of previous research studies करना था पेश तीसरे सेक्शन ऑफ चैप्टर में, उस जगह पे आप रिसर्च सिंथेसिस आप दे देंगे सिस्टमेटिक रिव्यू के ज़रिए से किया हुआ, क्वेश्चंस के अराउंड बिल्ट हुआ हुआ Literature Review. नैरेटिव में और इसमें फ़र्क देखें क्या है कि वो एक क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में फाइंडिंग्स को समराइज़ करता है, ये क्वेश्चंस के अराउंड फाइंडिंग्स को समराइज़ करेगा। इसमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ज़रूरी नहीं, स्टडी का पहले या बाद में होना नहीं इम्पोर्टेंस रखता, स्टडी के अंदर मौजूद फाइंडिंग्स आपके रिसर्च क्वेश्चन के साथ कैसे मिल के पढ़ी जाती हैं, ये बात अहमियत रखती है। तो ये सात स्टेप्स अगर आप पूरे करेंगे और ये वाला सीक्वेंस फॉलो करेंगे या इस आइडिया को फॉलो करेंगे कि लिटरेचर को क्वेश्चंस के अराउंड स्टडी करना है, जो आपके रिसर्च क्वेश्चंस हैं उसके अराउंड स्टडी करना है, तो ये Systematic Literature Review कहलाएगा।